स्वेट मार्डन दी पुस्तक क्रोडपती किमें बढ़ियें? तो अडेकोल कोई पुंजी नहीं, परिस्नल की, तुसी चिंता ना करो। बिना किसे पुंजी दे तुसी क्रोडपती बढ़ सक देओ, दौलत तो अडेक अदमाच जोम सक दियें, तुसी इस पुस्तक नो पढ़ जारा करदा हुया, अपना जीवन कट देंदे, गरीबी दे विचारोदे मांच बहुत डूंगे दबे रन्दे, पिजी बिली दे वांग, ओ दबया दबया जया, जिंदगी दी गटी खिच दा रन्दे, थोडांच जियोन दाओदा सुबा बांजांदे, ओ गरीबी दे कार अपना जीवन संतोशी बना लन्दे, सब को जो बरदाश्त कर लन्दे, ओ इस गालते सोच वी नी सकदा कि अपनी गरीबी नू दूर करके अमीर हो सकदा, ओ इस गालनू जानदा ही नहीं कि गरीबी ओधी सुबावक वस्था नहीं है, ओधे विश्वास्त य अनुसार ये स अब किसमत दा खेल है, इस वर नहीं ओधी किसमत वेच गरीबी लिख देती है, गरीबी असल च मनुख दी जनम जात सुबावक वस्था नहीं है, ना ही इस वर ने मनुख दा निर्मान गरीब रहन देले कीता है, सिर्फ कुछ आपवादानू छड की, बाकी संपूरन ज्यादा तार पाग उन्हें सुंदर बनाये, उन्हें कोई अजया चेननी बनाया, के फलाने व्यक्तीनू दृद्धरता विच्ची जीवन बतीत करना पाएगा, इश्वर दा एस च कोई दोश नहीं है, दोश ता अपना है, असी गरीब, गरीब का अर्च पैदा होया, मां गरीब है, मां बाप गरीब है, इस कारण असी भी गरीब, पर असी गरीब क्यों बने रहे, साधी निर्धनता क्यों काइम रहे, एस ते असी नहीं सोच दे, आखिर असी क्यों गरीब बने रहे, असी जेया केड़ा पाप की तैके गरीबी विच जीवन बताएगे, कि असी यहनु बदलनी सकते। क्यों हालात नल समझोता कर लेंदे। खुद नू ना दे अनकूल बना लेंदे। जदके जरूरत एस गल्दी है, ते मनुखता भी एसे विच्चे के हालात नू अपने अनकूल बनाया जाए। असी अजया नहीं कर दे। इस कारण हालात सनू अपने इशार्यां ते नच्चोंदी है। ओ गुलाम बन जान्दा है, जो व्यक्ती हालात दास हो जान्दै। ओ जीवंच कुझ भी नहीं कर सकता। असी हालात दे दास बन जान्या। फिर किसे कारण असी निर्धनता तो चुटकारा नहीं पासकते। निर्धनता क्यों? असी निर्धन क्यों? साड़ा गरीबी दा कारण, साड़ी गरीबी दा कारण की है। इदा जवाब है, असी खोदे देले जिम्मेवारा। एस निर्धन्ता दा कारण असी खोदां असी उन्हों बना रखे हैं उन्हों सविकार कर रखे हैं जे असी उन्हों ठोक कर मार देगी कि यो साड़े को दुबारा आ सकती हैं गरीबीदी जन्जीर सड़े अपने कारणा नाल गलेच पई हैं इन्हों असी चैये ता उतार के सुट सकते हैं सड़े लावा दूसरे नुनी उतार सकता हैं सड़े मांदे विचार सड़े सोचन दी शक्ती एस परकार बन गई है कि असी उस्तो छुटकारा नहीं पा सकती हैं अपने विचारानों तुसी सुतंतर रूच कि में परगड कार सकती हैं कि में तुसी अपने व्यक्तित्तव नाल दू जी अनु परबावत कर सकते हैं तुसी किसे चंगे स्थानते नहीं रह सकते हैं चंगे कपड़े नहीं प्यान सकते हैं ता अंदरोस्त नहीं रह सकते हैं ता दुझे लोग तो अड़े तो की परबावत होंगे लोग तो अनु छोटा आदमी मननननननननननननननननननननननननन तु सीन्दा संभोधन नहीं देगा, सब तून्दा संभोधन देनगे, तो अड़ी कोई परतेश्ठा नहीं होईगी, निर्धन्ता देई कारण मनुखदा सरी टोट जान्दा, वो बेव वक्त बुड़ा हो जान्दा, तंग देल, छोटा, तुच, होना, कम जोरा, ते अपने इच्छावानू दमन करनवाला बन जान्दा, गरीबी एक सराप है, गरीबी हारीक मनुखदा पवे खने रबना देल ओदे मन विच ब्रेम समापत हो जान्दा, पैसे दी तंगी दे कारणू दा सुबा चड़ जान्दा, वो अपने परिवार दे प्रती नाता प्यार रख दे, ना परवार दे लोकांदा प्यार पौन्दा, जीवन ओदे ले नर्क दे ब्राबर हो जान्दा, सारे उत्तम गु अपनी गरीबी तो उत्पन बेवसी दे कारण 10 रुपेदा कामों 1 रुपेज करन लगदा है ओधी तान कमान दी शक्ती काट हो जानती है ते समापत हो जानती है ओ ब्राबर गरीब बनिया रहन दे जा गरीबी च ओर वी हेट लेस तरते आ जान दे की मनुख हो किया जया जीव जान दे गरीबी दा जीवन पशुआं तो वी बत्तर हों दे पशुण नो तो कोई चिंता नहीं होंदी वो अपना पेट के ते भी मू मार के पर सकते है गरीब नू हमेशा रोटी दी चिंता लगी रहन दी है ओधे मांदियां सारियां खुशियां मिट जान दी है कोई वी उत्सवन उसुख नहीं दन दा वो अपना वो बहुत कट जीवन जी पहुंद है थोड़ा विच सिसक सिसक के ओधी बेवक्त मौत हो जान दी है गरीबी चेरे तेवी आके बैठ जान दी है चेरा दास दन दा है के गरीब है गरीब हो के जियोन दी बनस्पित मर जाना चंग ह करो निर्धनता दे कारणे से लिए कई लोग फांसी लाके जा होर टंगा नडात मत्या कर लग दिया गरीबी ते पुख आदमी तो घल्थ काम करों दी है गरीबी ते पुख दा मारे आदमी पाप कर दा है अपराद कर दा है इसे कारणे इस तरिया अपना स्रीर विचन लग पुर्ष चोरी राजनी करन लग दे हैं, वो अपरादी बन जाया कर दे हैं, सब लोकानू पता है कि गरीबी पाफ ते अपरादी जन्मी है, फेर जैए गरीबी नू गड़ क्यों लोना, निर्धनता क्यों, एते सानू खुद सोचना चाहिए, कि ऐसा जीवन सानू पसांद है इस परकार दा जीवन किसे नू भी पसांद नहीं हो सकता है, गरीब बन के जोना, कोई पसांद नहीं कर दा, पर मजबूरियां उनू बेवस बना देंदे हैं, हालात वाश ओ गरीबी दा जीवन जोन तो मजबूर हो जान दे, जे मजबूरी दा एकेरा तोड़ देता जाये गरीबी अपने आप दूर पाज जायेगी, स्वाल केरा तोड़न दे, ते जदों तक तुसी इच्छा नहीं करोंगे, एकेरा तुटन तोरे हैं, तुसी जिस परकार अपने गरीबी देले खुद जिम्मेवारों, उसे परकारों नू हटाउन दी जिम्मेवारी तोड़ी है जो कुछ कर सक देओ, तुसी कर सक देओ, दूसरा कोई तोड़ी मदद देले नहीं आएगा, तुसी किसे भी हालत विच कि हो जेवी क्योंना होगो, खुद नू तन कुबेर जां क्रोडपती बना सक देओ, तन्वान बना सक देओ, एदे ले तो अनू हर यतन करन दी जरूर तुसी सुखी संपन जीवन बतीत कर सकते हो बस एदेले तो अनुतकली यतन शील होन दी जरूरत है संसार दे कुबेर पतियां तन्वानना दे जीवन दा धिन करनते पता चल दे के पहला होई गरीब सां निहायत गरी अपने यतना नालो अरपपती बण गए जदो बण सकते हन तुसी क्यों नी बण सकते है उना दी ही तरा तुसी वी ता मनोखो उना देते तो अड़े सरीर दी बनावट्च कोई फरक नहीं जो अपंग है जा विकलांग है उना दी गाल चाड़ देओ जो सही सलामत हन जिनानू पगवान ते पूरा सरीर सुन्दर रूप देता होया है जिव गरीब दा जीवन जियों देओ ता उना वरगा अपागा होर कौन हो सकते पगवान ने जात्तो अनू पूरा सरीर देता है ता गरीब रहा के तुसी पगवान दे देते वरदान दा लाब नहीं उठाँ देओ इस तो वड़ा तो अड़ा दुरपा अक्की हो सकते है तनो मनो पूरान समरत रेन ते तो अनू गरीब दा जीवन कदेवीनी जिवना चाईदा तुसी अपने आप वेच गरीबीनू हटांच पूरान समरत हो निर्धन ता साड़ी अपनी गमजोरी ते निकम में पणदा परतीक है ये तुसी न सोचो के तुसी निर्धन पर वार्च बैदा होयो ये इसलिए तुसी उन्ती नहीं कर सकते जा तन पती नहीं हो सकते ये पावना मन्चो एकदम कड़ दियो बाप क्रोडपती है उधे बेटे भी क्रोडपती होनगे एक कोई नियम नहीं, क्रोडपती बाप दे बेटे निर्धन हो जान्दे है, तिप एक मंगे बाप दा बेटा क्रोडपती हो जान्दे, ए सब पाग दा नहीं, ये अपनी करनी दा फाले, ग्रीबी तुसी अपनी कमजोरी दे कारण फोग रहे हो, तो अड़ी काम ना करन दी प सारे आंग सै सलामत रखे हैं, तो अनू कम करन दी समरथा देती है, तुसी योदा परियोग ना करो, ताकि चपर पाड़ के तो अड़ेवेडेच सोना चांदी बर्स जाएगा, कि तुसी क्रोडपती बन जाओगी, ये ता संभव है, तो अनू क्रोडपती अपनी कारज समर था नाड़ बनना पहेगा, तो अनू खोद नू अपनी हालात नू बदलना पहेगा, फिर तुसी खोद वेचे एक परिवर्तन लिया सकते हो, अपने मन तो तुसी खोड़ेश प्रसन नू पुच्छो, निर्धन ता क्यों, तुसी निर्धन क्यों हो, अपने आपट अनु अपने जनम दे बाद अपने इसे जीवन चे सिखना पेंदे जदो तुसी पैदा हुंदेओ तो अनू चलना जा रींगना भी नहीं आँदा तो अडे परवार दे लोकी तो अनू सब कुछ सिखना दे है इक एक गल तो अनू सिखाई जन दी है बोलना लिखना पढ़ना सब को कि तो अनू सिखाया जान दे ते जुदो इनना सब को तो अनू करना पेंदा है ताकि तुसी ऐस गल नू भी नी जान सकते के एस गल नू भी नी सेख सकते की अपने जीवन चे हो जया किस परकार दा परिवरता लिए ओना यह एक अजयी गल है जिदी अवघ्या दे कारण त तुसी दुखी रह जानexistुखे होर गल्लांदी तरह तो नूए वी सिखनां चाहिए कि तुसी सुख मही ते सफल जीवन किस परकार बतीत कर सकते हो किस परकार जी सकते हो सचाईट ऑढ़ा है कि आसी अपनी हीन पावनादे कारण इस परकारदा जीवन बतीत करन्दे बेवस हो जानने है, साड़े मांचे पावना कर कर जान दी है कि असी किस लाय का, साड़े विच्ता किसे परकारदी योगता नहीं है, असी किस काम नू कर सकते हैं, तुसी अपनी योगता नू को जान दी हो, ते हालात नू जेव जा, तु इस गल्ट तुसी तन पती होन जाक को बेर बनन दा सुपना भी नहीं देख सकते हैं। इक वार असफल हो गए ताकि बार बार कई वार असफल होन ते वी यतन बराबर करना चाहिए। के सानू उच विचारां ते सोचना चाहिए। आतम निर्भरता ते विचार करने चाहिए। अपने मान चेस गल्दा आतम विश्वास बिठाणा के तुसी सफल हो सकते हो। तुसी अपने हलातनों बदल सकते हो। येस परकार दी पावना जा तोड़े मंच बैदा होईगी फिर तुसी कुछ कर सकते हो। खुशाली दे विचारा नाल आतम निर्भरता ते आतम विश्वास दा जनम होंगा है। एक सिधांत दी गल्या है कि मनुख जिहुजा विचार करदा है। जिहुजा बोल दा है। उस परकार दी कम करदा है। ते जैसे कम करदा होदा वैसा फाड मिल दा है। एसलै सबतो पहला अपणे मांचों हेन पावनावानू द्रिद्धर्तादी विचारानू कड के सुट दित्ता, एस गलनू याद रखो के पिखारियां दे वांग विच्चार करके व्यसा आच्चरन करन्वळा व्यक्ती एथे पिखारी ही रहेगा, अ सफलतादे नांते जो ब